गुड मॉनिंग डियर स्टूडेंट्स आज आज जल्दी से आप सभी और आपकी मास्टर कलास सुरू हो चुकी है जिसमें आज आप देखेंगे चौथा भाग मास्टर कलास का चौथा भाग देखेंगे उसके पहले आपको याद दिला दें अगर आप नए-ने जुड़े है सभी को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ बने रहें साथियों पिछली तीन कलासों में हम सभी ने देख लिया है आयत यानिकी रेक्टेंगल जिसमें रेक्टेंगल का डायमेटर हमने पढ़ लिया है डायमेटर तो नहीं था इसमें फिलहाल रेक्टेंगल में कहां से होता वो तो सरकल में होता है डाइगोनल पढ़ा है हमने है ना डाइगोनल पढ़ लिया मतलब एक परकार से बिकर्ण है ना और परिमाप पढ़ लिया पेरिमीटर एरिया पढ़ लिया छेतरफल लेकिन अब हम यही सब चीजें पढ़ने वाले हैं कि इसमें वर्ग में इसक्वायर में इसमें थोड़ा सा अलग होता है चीजें चलिए आगे देखते हैं उसके पहले आपको याद दिला दें लेकिन ज्यादा याद नहीं दिलाएंगे जाने दीचे गड़बर हो जायागा चलिए पहले टॉपिक पे चलते हैं देखे जैसे हमने बना लिया एक इसक्वायर इसका नाम अगर मैं दे दूँ तो एवी सीडी इतना बात पकी है न अब देखना इसका हम सभी कांसेप्ट सीखने वाले एंगदम पोश्ट माड़म करने वाले हैं तो सबसे पहले मुख्य बाते होती हैं वो मैं आपको याद दिलादू किसी भी चितुर्भुच की मुख्यवाद्थ होती हैं परिमाफ आनि की पेर्मींटर छेतरफल मतलब एरिया और उसका डाइगोनल यहननि की बिखर्ड ये तीन बाते मुख्यवाद्य होती तो पहले परिमाप की बात करते हैं जैसा कि हम पहले आपको बता चुके हैं कि किसी भी आकरती का जो परिमाप होता है साथियों वो उसके चारो भुजाओं के जोड को कहा जाता है चारो भुजाओं के जोड को परिमाप कहा जाता है है ना तो सिंपल सी बात है यार अगर इसका बुजा जो है इस टैंडर्ड फाम में माने तो ए मिन्स आम्स होता है और ए मिन्स बुजा तो इसे अगर हम ए मान लें तो यह क्या होगी यह भी ए होगी क्यों क्यों कि भाई वर्ग की सारी बुजाएं बराबर होती है अफस में तो यह भी ए होगी और यह भी क्या होगा ए होगा सब को बाहर लिखें इसको अंदर लिखेंगे कुछ लोगों को कन्फ्यूजन होगा ये लो ठीक तो सिंपल सी बात है यार परिमाफ बराबर हमने आपको बहुत बार बताया है जो नियम बताया वही लगाना है चारो बुजाओं के जोड को परिमाफ कहते हैं चारो बुजाएं ए ए हैं और चार बार हैं तो चारो लिख दो जोडोगे तो यह 4A हो जाएगा इसलिए हम कहते हैं कि वर्ग का जो परिमाफ होता है 4A होता है 4A क्यूं होता आपने समझ लिया ना इसमें कुछ कहने की बात नहीं है यह सूत्र हो गया जहां A बराबर क्या है भूजा है तो इसे आप हिंदी में लिख सकते हो और आपको याद दिला दें कि pvrstudy.com अगर आप विजिट नहीं किया भी तो एक बार जरूर करिएगा वहां से आपको बहुत कुछ मिलेगा और हमारी paid class का 80% free में देखने के लिए pvrstudy को facebook पर आवसे like करके follow कर ले अगर आप facebook पर like करके follow करते हैं तो वहां पर आपको बहुत सारी class मिलेंगी ठीक ना तो याद रखिएगा इन सब बातों को बाकी तो हमागी चलते हैं अब हम बात करते हैं छेतरफल की किसकी छेतरफल यानि एरिया की आप ध्यान देना एरिया की definition हमने आपको दो दिन पहले बता दिया कि किसी भी आकरती के लंबाई और चौड़ाई के गुड़न फल को उसका छेतरफल कहते हैं है न तो सिंपल सी बात है यार इसकी लंबाई क्या है चौड़ाई क्या है इसमें चाहे जो लंबाई मानो चाहे जो चौड़ाई मानो क्योंकि सबी तो बराबर होती है होती है ना तो छेतरफल बराबर सूत्र वही होगा लंबाई गुड़े चोड़ाई वाला यह हर एक आकरती के लिए आप यही लगाओगे फर्मूला आपका आजाएगा आपके सामने साथियों इसमें सनियोग बस लंबाई भी ए है और चोड़ाई भी ए है तो इसलिए इसका सूत्र हो जाता ए का स्कॉयर जहां ए बराबर अगर भुजा है तो वर्ग का छेतरफल बराबर हो जाता है भुजा का स्कॉयर है ना और यह छेतरफल का सूत्र आप सभी जानते हो मसहूर है, है ना, लेकिन ये बुजा का स्कॉयर क्यों आ गया, क्योंकि लंबाई और चोड़ाई जो होती है, वर्ग में वो बराबर होती है, इस कारणसी ये बुजा का स्कॉयर हो जाता है, लेकिन ये छेतरफला और परिमाप आपने देख तो लिया, हम कर चुके हैं, तो परिमाप का सवाल दिखाते हैं, और बाकी वो जो एक थी बच रहना भी कर्ड, उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे भी कर्ड की, चलिए, अब इसमें कुछ एक्जामपल हो जाए, फट फट, है ना, लगे हाथ, तो अगर इस वर्ग की जो भुज हैं, भुजाय मतलब कोई भी एक भुजा लेलो साथी, दो है, दो सेंटी मीटर है, तो इसका परिमाप क्या होगा, कमेंट करके जल्दी से आंसर दीजिए, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं, कोसिस करिए, क्योंकि कोसिस करने वालों की कभी हार नहीं होती, और कुछ क समस्या नहीं होने वाली है, चलें आगे, अगर क्वाल्टी चेंज करके देखो के 720 पिक्सल पर तो एक दम फुल एच्टी दिखेगा, सूत्रा भी आपने निकाला था, फोरे होता है, जहां ए बराबर बुजा होती है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा, बुजा दो दी गई है, तो आठ सेंटी मीटर हो जाएगा, इसका परिमाफ हो गया, जिससे इंगलिस में बोलते हैं, फेरी मीटर, ऐसे ही कुछ होता है, स्पेलिंग होगा है, आपना समझ लीजिएगा, मतलब समझ ये बस, अगर छेतरफल की बात करें, तो क्या हो जाएगा, देखिए साथियो लंबाई जो है, तो चोड़ाई भी दो होगी, दोनों बराबर होगा, चुकि वर्ग है, तो इस तरह से ये चार सेंटी मीटर स्कॉयर हो जाएगा, लेकिन सेंटी मीटर स्कॉयर लगाना नहीं भूलना नहीं, तो अंतर नहीं रहेगा छेतरफल और परिमाफ में, क्यों अंतर बता देना, तुरंद बता देना, आगे चलें, चलिए, तो ये हो गए छेतरफल और परिमाफ, अब हम बात करते हैं डाइगोनल की, बिकरड की, लेकिन उसके पहले हम आपको एक एक जामपल दे देंगे, घर के लिए आप इसको जरूर करना, और फिर बताना कितना आ हो जाएगा, हो जाएगा ना, हर कोई कर लेगा, इसमें है क्या, कांसेप्ट आफ, इसको एर हम सब पढ़ रहे हैं तो इसको एर में जो जो होता है, सब कुछ पढ़ लेंगे, इसमें कुछ नहीं छोड़ने वाले, मुखे यही तीन होते हैं, चेतरफल, परिमाप और बिकर बाकी तो छोटे मोटे बहुत कुछ होते हैं, इसका एक सबसे बड़ा कांसेप्ट यह होता है, कि किसी भी वर्ग की चारों बुजाएं आपस में बराबर होती हैं, और किसी भी वर्ग की जो आमने सामने की बुजाएं हैं, वो पहला नंबर तो ऐसे भी बोल सकते हो, कायत में होता है, बात करते हैं बिकर्ड की, बिकर्ड यानि की डाइगोनल, साथियों जो डाइगोनल होता है, बिकर्ड होता है, इसका फार्मूला यहां पर हमारे पास में है, इसे आप सभी नोट कर लो जल्दी से, आदेखिये, अंडरूट टू इंटू भुजा होता है, इसका सुत्र होता है अंडरूट टू इंटू भुजा यह इसका फार्मूला है लक्सी इसको आपको लगा देना है बस ठीक है यह आता कैसे है यह भी हम आपको बता सकते हैं लेकिन अभी चल्ले दीजी काम ऐसे ही अगर चार सेंटिमीटर इसकी बुजा दी गई है और इसका बिकरण निकालना है तो कितना होगा पता है यह अंडरूट टू इंटू फोर है ना यही होगा यही इसका आंसर होगा फोर इंटू अंडरूट टू क्या हो जाएगा यह इसका राइट आंसर हो जाएगा बिकरण ह हो जाएगा यानि कि बिकरण का मतलब जानते हो ये वुजा फोर इंटु अंडर उटू हो जाएगी तो बात समझ में आ रही ने कुछ नहीं आएगा तो बता दे ना बिलकुल बिना किसी टेंसन के बस कमेंट कर दे ना एक छोटा सा चुपके से हम आपको फिर से बता देंगे साथियों उनके करजदार और वफादार हमेशा रहिए जिन्नों ने आपका मुश्किल में साथ दिया है क्योंकि अंजाम की ख़बर तो करण को भी थी लेकिन बात तो सिर्फ दोस्ती निवाने की थी जो दुरियोधन के हिती बन गए थे समझ रहे हो ना हम कौन सी बात कर रहे हैं तो ऐसे बहुत से भी आपके जिन्दगी में भी पहलाएं होंगे और बहुत से परसन होंगे जिन्नों ने आपका भी साथ दिया होगा तो आप भूलना मत उसे और अगर आप भी तक आपने फीवियरे स्टेडी लाहबाद और फीवियरे स्टेडी ग्रूप इंसाभी चैनल को सबस्क्राइब ने किया तो तुरंद कर लें और बेल आइकन प्रेस करें जिससे आपको सारी कलास मिल सके इस समय हम देख रहे हैं माश्टर कलास जो की 10 से 15 म कलास मिलने लगी ठीक है 25 दिसंबर से आपको मिलने लगेंगी क्योंकि आपको पता है कि दादी की टाथ हो गई थी हरको जामता है और अब ये 22-22 में ते रही और भी होने वाला है आपको पता है है ना तो ये सब भी जिन्दगी के एक हिस्सा है एक महत्वपूर पार्ट है इसमें भी सामिल होना होता है क्योंकि अपनों से दूर हट करके बनाईगे जो उची मंजिल होती है ना किसी काम की नहीं होती है तो बस अपनों से चुड़े रहना है और आगे भी चलना है तो साथियों अपना धारे बना के रखिएगा 25 के बाद से हम आपको 1-2 घंटे की लाइब कलास दिखाएंगे तब तक आप 10-15 मिनट का देखते रहिए लेकिन इसमें जो चीजें सिखाई जा रही है उन्हें आप कंठस्ट कर ले उससे related सवाल खुद से करें अगले से पूँचें और कोसिस करें एक example हम आपको question और भी दे दे रहे हैं यदि एक वर्ग की भूजा दी गई है कितना है? 7 cm है तो इसका प्वी मतलब परिमाब बताना ए मतलब एरिया बताना और डी मतलब डाइगोनल बताना परिमाब, छेत्रफल और विकर्ड बताना ठीक है? question number है ये एक question और है यदि किसी वर्ग की जो भूजा है वो 9 cm दी गई है तो इसका प्वी मतलब बताना एरिया बताना और डाइगोनल बताना ये दो सवाल आपके लिए होम वर्ग है formula ये होता है डाइगोनल निकालने के लिए बाकिया और सब आप पहले से लिख चुके हो साथियों आपको बता दें कि अगर आप ने ने जुड़े हैं तो सब्सक्राइब अबस से करें और बेल आइकन प्रेस करें जिससे कि आपको सभी कलास मिल सके इसके अलामा आपको चलते चलते बता दें कि उपर वाटस अप नंबर दिया गया है अगर आप कंपलीट कलास वाटस अप पर पाना चाहते हैं तो आपको मातर 549 रूपए जमा करके और कलास करना होगा वाटस अप पे सब कुछ मिलेगा बाकी अगर फ्री में देखना है तो यूटूब पे सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके रखें और यूटूब पे फ्री में देखते रहें लेकिन यूटूब पर कुछ कलास जो है वो दिखती है कुछ नहीं दिखती है है ना पेड़ वाली कलास का 80% भाग प्राप्त करने के लिए आप पेड़ वाली कलास के लगभग 80% भाग फ्री में मिल सके अगर किसी परकार की इंक्वाइरी है तो आप हमें फोन काल कर सकते हैं दो पहर बारा से एक के बीच में जिसके लिए नंबर है नाइन से बाइन थरी फोर एट फोर एट इनी बातों के साथ आज की कलास के उसमाप्त करने की दीजी इजाजट मैरे ऐच कुमारे दूबन सी फिर से मिलूँगा आपकी एक नई कलास के साथ एक नए जोस, एक नए जुनून के साथ एक नए उमीद के साथ तब तक के लिए जैहिन चलते चलते एक निवेतन होगा इस क्लास को अपने दोस्तों में सेयर करके जाईएगा जिससे की अगले को भी इसका लाव मिल सके तो सेयर जरूर करिएगा साथियों थैंक यू